हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। आज की डेट में ITI छात्रों का पेपर था जो कि सेकेंड ईयर का पेपर था। कुछ छात्रों से मैंने कहा था, जो कि मैंने यहाँ पर जो मेरे पास यहाँ पर चैनल है उस चैनल के माध्यम से मैंने कहा था कि मेरा whatsap Number ये है, यदि आप फ़ोटो खींचकर भेजते हैं तो मैं आपको आपका आंसर की दे दूंगा। कुछ छात्रों ने भेजा, कुछ छात्रों ने नहीं भेजा, तो जो भेजा उनके लिए बहुत ही बहुत धन्यवाद। आप यहाँ पर आंसर की अपना देख सकते हैं, जो कि आपका जो पेपर है ए I T T अगस्त 2022 आज की डेट में एग्जाम हुआ है, electrician का पेपर है। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रैक्टिकल का यहाँ पर आपका हुआ था आज की डेट में, जो कि सेकेंड ईयर जो छात्र एनुअल एग्जामिनेशन 2 ईयर का ट्रेड कर रहे हैं उनके लिए आपका यह मोस्ट इंपॉर्टेंट था। ये आज का पेपर है जो कि 250 नंबर का था, 8 घंटे का समय इसमें दिया गया था, जो कि सभी क्वेश्चन करना अनिवार्य था। इसमें आपका एक फ़ायदा यहाँ पर देखने को मिला था पेपर में कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया गया था। यदि आपका पेपर ये है तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, यदि आपका पेपर दूसरा है तो मैंने एक और वीडियो बना रखा है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। वैसे कि यहाँ पर हर एक ज़िले में और राज्य में कह सकते हैं कि अलग-अलग पेपर हुए थे, तो सबका एक पेपर तो होगा नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 को देखते हैं, जिसमें यहाँ पर कहा गया था कि एक सार्वभौमिक मोटर की विभिन्न भागों की पहचान करें तथा उसे सही का जोड़ते हुए चलाएं और उसकी दिशा रिवर्स करके दिखाएं। देखिए ये जो आपका था यहाँ पर आप जो सार्वभौमिक मोटर है इसको क्या बोला जाता है, इसको यूनिवर्सल मोटर बोला जाता है। यदि आप पढ़ते हैं यहाँ पर हिंदी अंग्रेजी में तो आपको समझ में आ जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पर जो पेपर है ब्लर है, इसलिए कुछ छात्रों को यहाँ पर दिक्कत हो रही होगी। चलिए यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन को सॉल्व कर देते हैं। इसमें आपका 3 क्वेश्चन ही पूछा गया था। एक आपका ये क्वेश्चन पूछा गया था सार्वभौमिक मोटर्स का, और यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन था इसमें कहा गया था कि विभिन्न प्रकार के इंसुलेटरों की पहचान करें जो कि स्पेसिफिकेशन और उसका उपयोग के करने के बताइए। तीसरे नंबर में कहा गया था कि निरंतरता अर्थात कंटिन्यूटी को यहाँ पर फोकस करते हुए कहा गया था कि इंसुलेशन प्रतिरोध के लिए अल्टरनेटर का परीक्षण करिए। ये आपका 3 क्वेश्चन दिए गए थे जिसमें 3 क्वेश्चन को आपको करना था और ये आपका 250 नंबर का था। लेकिन यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि काफ़ी ईजी क्वेश्चन था और यहाँ पर 3 क्वेश्चन था तो सभी लोग कर लेंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा समय लगता है इसको करने में। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 1 को सॉल्व करते हैं, जो कि इसमें पूछा गया था यूनिवर्सल मोटर से। तो यूनिवर्सल मोटर का यहाँ पर हम प्रयोग करना, इसका परीक्षण करना, यहाँ पर सबसे पहले उद्देश्य हेडिंग में लिखेंगे, उद्देश्य हेडिंग दागकर और नीचे लिखेंगे कि यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग करना। दूसरी बात परिचय में आपको लिखना था, यदि आप इसका परिचय के बारे में मतलब कि इसके बारे में थोड़ी भी आपको जानकारी है तो आपको क्या करना था साथियों, इसमें आपको इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है तो इसमें लिख देना था। जैसे कि शेडेड पोल मोटर से साइलेंट पोल के साथ शेडेड पोल मोटर होता है जिससे मोटर स्टार्ट होती है। डीसी सीरीज में कुछ परिवर्तन करके इसे एसी पर चलाए योग्य बना लिया जाता है। अतः यूनिवर्सल मोटर जो है आपका एसी और डीसी मोटर बोलते हैं। तो ये जो आपका यूनिवर्सल मोटर होता है एसी और डीसी दोनों पर चलता है, जो कि सबको मालूम है। और ये मिक्सर ग्राइंडर और वैक्यूम क्लीनर में ज़्यादातर यहाँ पर प्रयोग होता है। तो ये आपका इस तरह कुछ लिखना था इसका इंट्रोडक्शन में। नीचे आ जाएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आवश्यक उपकरण और सामग्री। इसमें आपको प्रयोग में क्या-क्या उपकरण की जरूरत पड़ी है, आपने किस-किस उपकरण का प्रयोग किया, ये सभी चीज़ें आपको लिखनी थी। तो इसमें आवश्यक उपकरण सामग्री में सबसे पहले आपको पेचकस, कम्बिनेशन प्लायर, चाकू, यूनिवर्सल मोटर, इसके बाद MI type volt meter, MI type ammeter, regulator, PVC copper तार और परीक्षण लैंप की जरूरत पड़ेगी। तो आपको ये सारी चीज़ें लिखना था। अगला हेडिंग था आपका सुरक्षा सावधानियां निर्देश, जो कि इसमें आपको फर्स्ट नंबर पे लिखना था मोटर को लोड के साथ चालू करें। दूसरे नंबर पे लिखना था संयोजक को सही प्रकार से कस लें और तीसरे नंबर पे आपको लिखना था मोटर तथा लोड की कपलिंग, पुलिंग या बेल्ट आदि की जांच लें। इसके बाद आपको अगला हेडिंग दागना था कार्यविधि। कार्यविधि में आपको ध्यान देना था साथियों, इसमें आपको यहाँ पर जैसे आप यहाँ पर इस प्रयोग को करते हैं वो सारी चीज़ें आपको क्रम वाइज लिखना था। जैसे कि पहले नंबर पे यूनिवर्सल मोटर के फील्ड व आर्मेचर के सिरे परीक्षण लैंप से ज्ञात करते, दूसरे नंबर पे फील्ड के साथ रेगुलेटर व एमीटर लगाते हैं, तीसरे नंबर पर था आपका मोटर में एक क्रॉस वोल्ट मीटर लगाते हैं और फोर्थ नंबर पे आपको लिखना था रेगुलेटर को उसके उच्चतम मान पर रखते हैं और फाइव नंबर पे लिखना था मोटर का सप्लाई को संयोजन करते हैं और सिक्स नंबर पे आपको लिखना था कि अंत में अमीटर व वोल्ट मीटर की रीडिंग नोट करते हैं। ये तो आपका था कार्यविधि में, ठीक है, ये आपका इंपॉर्टेंट था। और यदि फिगर बताएं यहाँ पर रिवर्स में यहाँ पर कह रहा था तो रिवर्स में आपका जो फिगर बनेगा कुछ इस प्रकार का फिगर बनेगा, जो कि यहाँ पर रिवर्स फील्ड का आप देख सकते हैं। रिवर्स फील्ड का आपका ये फिगर है जो कि एसी और डीसी यहाँ से सप्लाई दी जा रही है थी। यहाँ पर थ्री पोजीशन जो आपका स्विच यहाँ पर लगाया गया है और आपका एआरएम यहाँ पर दिखाया गया है और जो आपका एफआरओ जो फील्ड है वो आपका यहाँ पर दिखाया गया, रिवर्स फील्ड आपका यहाँ पर दिखाया गया। तो कुछ आपका इस प्रकार का इसका फिगर बनाना था। ये तो हो गया साथियों आपका पहला क्वेश्चन, ठीक है, ये आपका हो गया पहला क्वेश्चन। अब दूसरे क्वेश्चन को देखिए जिसमें कहा गया था कि विभिन्न प्रकार के इंसुलेटरों की पहचान करें और इसमें स्पेसिफिकेशन की बात की गई है और उसका उपयोग करने की बात की गई है। तो इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है ये भी चीज़ें आपको लिखना था। वैसे आप साथियों मैं बता देता हूँ, बुक में आप ढूंढेंगे तो आपको अलग-अलग यहाँ पर देखने को मिलेगा, क्योंकि जो इंसुलेटर होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। जैसे कि यहाँ पर इंसुलेटर की बात करें तो यहाँ पर ग्लास इंसुलेटर जो होता है आपका अलग होता है, इसके बाद डिस्क इंसुलेटर आपका अलग होता है, पोस्ट इंसुलेटर अलग होता है, पिग इंसुलेटर अलग होता है और साइकिल इंसुलेटर अलग होता है। लेकिन यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि सभी इंसुलेटरों को यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर बताना है इसके बारे में और इसका प्रयोग करना है। तो आप कुछ भी करना नहीं था, यहाँ पर आपको फिगर देख सकते हैं, इस तरह आपको कुछ बनाना था। और आपको यहाँ पर जैसे कि बुक में आप ढूंढेंगे तो आपको अलग-अलग इंसुलेटर देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको क्या करना था, सारे इंसुलेटरों को प्रयोग में लिखना था, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर पिग इंसुलेटर लिखा गया तो साइकिल इंसुलेटर, पिग इंसुलेटर और पोस्ट इंसुलेटर, सारे इंसुलेटर को आपको क्रम वाइज लिखकर लिखना था कि पहचान करें और उसमें बांधना, ये आपका उद्देश्य हेडिंग लिखकर नीचे लिखना था, ठीक है, जो कि यहाँ पर लिखा नहीं गया है। मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, आपको इस तरह लिखना था, क्योंकि मैंने ये जो बुक से यहाँ पर कवर किया तो बुक में आपका ऐसा ही दिया गया है, लेकिन आपको ऐसा नहीं लिखना था। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको परिचय हेडिंग में लिखना था, जो कि सभी इंसुलेटरों का अध्ययन करने के लिए इसमें आप लिखेंगे सभी इंसुलेटरों का नाम और आगे लिखेंगे प्रकार के इंसुलेटरों का प्रयोग ओवरहेड लाइनों में किया जाता है, जो कि सभी जो इंसुलेटर होते हैं उसका प्रयोग यहाँ पर ओवरहेड लाइनों में ही किया जाता है। और आगे लिखना था कि ओवरहेड लाइनों में दो विधियों से बांधा जाता है, गर्दन से तथा ऊपरी खांचों से। इसका आशय केवल यह है कि वह तार और ढीला होना चाहिए। इसके बाद आपको अगला हेडिंग दागना था आवश्यक उपकरण सामग्री, जिसमें लिखना था कि combination plier, metal pin insulator, clamp, nut bolt और रेक माल की इसमें ज़रूरत पड़ती है। आवश्यक सामग्री में आपको ये लिखना था। इसके बाद आपको अगला हेडिंग यहाँ पर दागना था सुरक्षा सावधानियाँ निर्देश। सुरक्षा सावधानियाँ निर्देश में आपको लिखना था साथियों, इसमें युक्ति का निर्माणक अवयव व आकृति विशेषता का ज्ञान होना चाहिए और दूसरी बात इसकी दोनों ओर लपेटे एक दूसरे के विपरीत हो और तीसरी बात इंसुलेटर प्रकारों के विभिन्न की अपर्याप्त समझ हो और लपेटों भली भांति आपकी कसी होनी चाहिए। तो ये आपकी थी सावधानियां में, जो कि ये आपका इंसुलेटर लगाते समय इन सावधानियों को ध्यान दिया जाता है। इसके बाद आपको अगला हेडिंग यहाँ पर दागना था कि पहचान, कि पहचान इसको कैसे करें, क्योंकि आइडेंटिफाई आपको करने के लिए कह रहा है प्रश्न में। तो इसमें देखिए इंसुलेटर जो होगा पोर्सिलिन या ग्लास से निर्मित होता है। दूसरी बात इसकी आकृति संरचना भी आपकी पहचान में सहायता होती है, जो कि अलग अलग इस प्रकार के इंसुलेटर अलग अलग यहाँ पर प्रकार की इसकी आकृति होती है। तीसरी बात इंसुलेटरों का जो उपयोग होता है, सॉरी ऊपरी जो सिरे होते हैं वो आपका जो होता है वो छत टाइप का, अम्ब्रेला टाइप का होता है और इसके प्रकार होने के ऊपर पड़ने वाले जो वर्षा होते हैं उस पर आंतरिक आपका सरफेस में कोई में नहीं जा सकता है। तो ये आपका इंसुलेटर का यहाँ पर पहचानने की आसान तरीका है, जो कि यहाँ पर तार बांधना गर्दन से नेक से ये आपकी सारी दी गई, तो इसका कोई मतलब नहीं क्योंकि यहाँ पर पूछा नहीं गया था। बाकी जो आपका फिगर बनाना था कुछ इस प्रकार का फिगर बनाना था, जो छात्र यहाँ पर फिगर बनाए होंगे इस तरह से उनको अच्छे अंक मिलने वाले हैं। नीचे आ जाएंगे तो एक और यहाँ पर इसके यहाँ लिखना था ऊपरी खांचे और परिणाम। परिणाम में आपको यह लिखना था, सारे इंसुलेटर का नाम लिखना था। उसके बाद लिखना था कि परीक्षण तथा उनके तार बांधने की प्रक्रिया को जानने संबंधी सफलतापूर्वक पूर्ण किया गया। तो ये आपका जो प्रयोग है आसानी से हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरे नंबर का क्वेश्चन मैंने यहाँ पर बहुत ढूंढा पर मुझे मिला नहीं किसी बुक में। वैसे मैं इसके बारे में आपको जानकारी दे देता हूँ। देखिए इसमें यहाँ पर इंसुलेशन यहाँ पर प्रतिरोध के लिए अल्टरनेटर का परीक्षण करने के लिए कहा गया था, जो कि काफ़ी ईजी था। बहुत सारे छात्र लिखे होंगे, यदि आप नहीं लिखे होंगे तो आपको नंबर नहीं मिलने वाला।